नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का B.Sc पार्ट थर्ड के लिए। हमने unit second, sorry unit third शुरू की थी, आज उसका लेक्चर टू लेकर आए हैं। लेक्चर वन में अगर आपको याद हो तो हमने क्या किया था, carbohydrates का इंट्रोडक्शन किया था, यानी कि हमने देखा था कि carbohydrates क्या होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं, यानी उनका वर्गीकरण देखा था। ठीक है, अब हम यहाँ से, वो तो एक इंट्रोडक्शन था, अब जो मेन चैप्टर है वो यहाँ से शुरू होगा, जिनमें हम अलग-अलग तरह के carbohydrates के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि हम मेनली किसके बारे में पढ़ेंगे, जो हमारा सबसे फेवरेट या सबसे इम्पॉर्टेंट या सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला कार्बोहाइड्रेट है, जिसका नाम है ग्लूकोज। उसके बारे में हम ज़्यादा पढ़ेंगे, ग्लूकोज की प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, उसके अंदर क्या-क्या होता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, वो क्या-क्या रिएक्शंस देता है, तो वो सब हम देखेंगे। तो और ग्लूकोज क्या है, मोनोसेकेराइड है। तो हम जो अपना चैप्टर शुरू करेंगे वो किससे है, मोनोसेकेराइड से शुरू करेंगे। मोनोसेकेराइड्स, मोनोसेकेराइड्स, मोनोसेकेराइड्स क्या होते हैं, हमने बताया था, कल भी बताया था। ये क्या होते हैं, सबसे सरल carbohydrates होते हैं। ये सबसे सरल carbohydrates होते हैं। इनका जल अपघटन नहीं होता है। और टाइप में हमने बताया था ये कितने टाइप के होते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं एल्डोज और एक होते हैं हमारे कीटोज। एक तो होते हैं हमारे एल्डोज और एक होते हैं हमारे कीटोज। ठीक है, दो टाइप के होते हैं, एल्डोज और कीटोज। ठीक है, एल्डोज में हमने देखा था, एल्डोज और कीटोज में दो इंपॉर्टेंट मेंबर्स देखे थे हमने, जिनका हम ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करने वाले हैं। यहाँ पर हम देखेंगे बार-बार। एल्डोज के अंदर आता है कौन, ग्लूकोज, और कीटोज के अंदर फ्रक्टोज। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज का इस चैप्टर में हम डिटेल्ड में स्टडी करेंगे, इन्हीं पर चैप्टर बेस्ड है पूरा, इन्हीं दो carbohydrates पर। तो हम इनके बारे में पूरे क्या कहते हैं डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा केवल ग्लूकोज और फ्रक्टोज मोनोसेकेराइड होते हैं क्या? नहीं, और भी कई तरह के एल्डोज होते हैं। एल्डोज ले लें तो इस तरह से भी हो सकता है, C H two O H, C H O H, C H O, या तीन कार्बन है तो इसको क्या बोलते हैं, एल्डोट्राइओज। जैसे एल्डोट्राइओज होता है, इसका नाम क्या है, इसी को तो बोलते हैं हम ग्लिसरल्डिहाइड। क्या है ये हमारा, ग्लिसरल्डिहाइड है। ऐसे ही अगर हम ये ले लें C H two O H, तो सी एच ओ एच का whole twice C H O, तो ये क्या है, ये भी एल्डो एल्डो एल्डिहाइडिक ग्रुप है तो एल्डो टेट्रोज है, चार है यहाँ पर, क्या है, एल्डो टेट्रोज हैं। तो ये दो तरीके के होते हैं, एक तो होते हैं इरिथ्रो और एक होते हैं थ्रियो, ठीक है। तो इसी तरह से एल्डो पेंटोज होते हैं, एल्डो हेक्सोज भी होते हैं, जिनमें क्या हो, अब यहाँ पाँच कार्बन हो गया, एल्डिहाइडिक ग्रुप है, तो ये क्या होगा, एल्डो पेंटोज, एल्डो पेंटोज हैं, जैसे कि राइबोज, अरेबिनोज, ये सभी क्या आते हैं इसके अंदर कर कौन आते हैं, इसके अंतर्गत आते हैं, जैसे राइबोज है, अरेबिनोज है, गैलेक्टोज है, ग्लूकोज है, तो ये सभी किसके संग आते, इसके अंतर्गत आते हैं, एल्डोपेंटोज के अंदर, जो हमारा डीएनए और आरएनए, पता है ना, ये Carbohydrates क्या होते हैं, लिविंग मॉलिक्यूल्स होते हैं, यानी कि जितने मैंने बोला था ना प्रकृति में पाए जाते हैं, पेड़ पौधे हों चाहे हम हो, हमारे शरीर के अंदर सभी के अंदर क्या पाए जाते हैं, Carbohydrates पाए जाते हैं। तो ये मोनोसेकेराइड्स होते हैं जिनमें एल्डोपेंटोज शुगर होती है, जो हमारा डीएनए और आरएनए होता है उसमें क्या होती हैं, एल्डोपेंटोज शुगर ही तो होती हैं, पेंटोज शुगर ही तो हैं। इसके अंदर क्या होती हैं, पेंटोज शुगर होती हैं। जैसे आपका जो चैप्टर आएगा अमीनो एसिड्स वगैरह, वहाँ हम पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें, ठीक है, वहाँ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर यही मैं क्या कर दूँ, C S two O H का होल फोर, चार कार्बन कर दूँ, तो ये क्या हो गए, एल्डो हेक्सोज, जिसके अंदर हमारा क्या पढ़ते हैं हम, ग्लूकोज पढ़ते हैं, ठीक है। तो कई तरह के होते हैं एल्डोज और कीटोज फॉर्म में, अगर किसी में कीटोनिक ग्रुप लगा होगा तो वो कीटोज, और जिसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप लगा होगा वो एल्डोज होते हैं। तो अब हम शुरुआत करते हैं अपने एल्डोज, इससे करते हैं एल्डोहेक्सोज से, जो कि है हमारा ग्लूकोज। ग्लूकोज से पढ़ना शुरू करते हैं कि भाई ये ग्लूकोज है क्या, देखते हैं ग्लूकोज क्या है। ये मिटा दूँ, नोट कर लीजिए, ग्लूकोज के साथ शुरुआत करेंगे। अच्छा, बहुत से बच्चे होते हैं उनको दिक्कत होती है ग्लूकोज का फॉर्मूला, फ्रक्टोज का फॉर्मूला, और ये क्या होते हैं, जैसे मैंने बोला इरीथ्रो, थ्रियो, ग्लिसरल्डिहाइड, ग्लूकोज बोलूँ, अरेबिनोज बोलूँ, राइबोज बोलूँ, तो इनका फॉर्मूला लिखो, तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप, क्योंकि इसमें क्या है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप से जुड़े हुए हैं, हाइड्रो तो क्या बहुत सारे हाइड्रोक्सिल, पॉलीहाइड्रोक्सिक मॉलिक्यूल्स हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब बहुत सारे हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं, तो उनको कन्फ्यूज़न होती है कि कौन सा मॉलिक्यूल क्या है, कैसे याद करें। तो एक शॉर्ट ट्रिक बता देती हूँ उनको याद करने की, बस उसके बाद हम ग्लूकोज स्टार्ट करेंगे। एक शॉर्ट ट्रिक है ताकि आप कंफ्यूज ना हो फॉर्मूला लिखते टाइम। आप जब भी फॉर्मूला लिख रहे हो आपके दिमाग में नहीं आया तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, और अपना फॉर्मूला लिख सकते हैं कि क्या फॉर्मूला होगा। बताऊँ क्या मैं? ठीक है, देखते हैं क्या शॉर्ट ट्रिक है।
जिससे आपको रटने नहीं पड़ेंगे इनके स्ट्रक्चर, क्योंकि रटा हुआ हम कितना भी रट लें भूल जाते हैं। जब स्ट्रक्चर लिखने की बारी आती है तो हम याद ही नहीं आता कि स्ट्रक्चर क्या था, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर क्या था, याद ही नहीं आता कौन सा हाइड्रोक्सिल ग्रुप चेंज होना है, कौन सा हाइड्रोक्सिल ग्रुप सेम रहना है। तो ये जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स हैं, मोनोसेकेराइड्स हैं, ये एक पेरेंट यूनिट, अब क्या है, बने होंगे तो इनका कुछ एक पेरेंट यानी कि स्रोत भी होगा, सोर्स भी होगा। तो ये सब किससे बने होते हैं? ये सब जो बने होते हैं वो ग्लिसरॉल से बनते हैं। ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल है, पेरेंट मॉलिक्यूल क्या है? ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल क्या होता है भाई? किससे बने हुए हैं? ग्लिसरॉल से बने हुए हैं। ग्लिसरॉल क्या होता है? ग्लिसरॉल, ठीक है, पेरेंट मॉलिक्यूल। लेकिन ग्लिसरॉल तो कार्बोहाइड्रेट है नहीं, तो फिर इससे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण क्या हुआ है? ग्लिसरॉल खुद कार्बोहाइड्रेट नहीं है, लेकिन बाकी जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स हैं उन सब का निर्माण किससे होता है? ग्लिसरॉल से होता है। यानी कि ये पेरेंट यूनिट मान के लिए ग्लिसरॉल क्या है? पेरेंट यूनिट मानिए, यानी जितने भी एल, जितने भी हम पढ़ेंगे क्या कहते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, उसमें क्या होगी? ग्लिसरॉल पेरेंट मॉलिक्यूल होगा। तो ये है, ठीक है। ग्लिसरॉल से क्या बनेंगे? इसमें एक कार्बन बढ़ा दूं मैं, ग्लिसरॉल में क्या कर दूं, एक कार्बन बढ़ा दूं, तो ये क्या बन जाएगा? सी एच ओ ऊपर रहेगा, C H two O H नीचे रहेगा। हम फिशर फॉर्मूले में लिखेंगे, किसमें लिखेंगे? फिशर प्रोजेक्शन। जितने भी हमारे ये जो हम कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ेंगे उनको जब हम शो करेंगे तो कौन सी प्रोजेक्शन में लिखे जाते हैं? फिशर प्रोजेक्शन में लिखे जाते हैं। ये सभी किसमें लिखे जाते हैं? फिशर प्रोजेक्शन। तो दो कार्बन तो यहाँ मौजूद थे। अब मैं क्या करूँगी, ग्लिसरॉल तो पेरेंट है, इसी से ड्राइव्ड है सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट्स। तो क्या करूँगी, ग्लिसरॉल में एक कार्बन बढ़ा दूंगी, बढ़ा दिया एक कार्बन। अब इससे क्या जुड़ेगा, एक ओ एच जुड़ेगा और एक एच जुड़ेगा, चार वैलेंसी कंप्लीट करनी है। तो एक तरफ तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ेगा। तो जितने भी मैंने कल भी बताया था, जितनी भी हमारी नेचुरली अकरिंग शुगर होती हैं, यानी जितने भी हमारे नेचुरली अकरिंग शर्कराएँ होती हैं, वो सभी कौन सी फॉर्म में प्राप्त होती हैं? डी। यानी नेचर में जो जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं उनकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है? डी कॉन्फ़िगरेशन, डी फॉर्म में पाए जाते हैं। और डी फॉर्म में पाए जाते हैं तो इसको भी हम क्या बनाएंगे, नेचुरली है, नेचुरली अकरिंग है तो डी बनाएंगे। आप लोगों ने अगर फर्स्ट ईयर में स्टीरियो केमिस्ट्री पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि डी और एल नोटेशन हम कैसे करते हैं। जब ये ओ एच ग्रुप राइट में होता है तो इसको क्या बोलते हैं, डी। और अगर मैं इसको ओ एच ग्रुप को लेफ्ट में लगा देती तो ये कौन सा फॉर्म होती, एल। लेकिन हम तो नेचुरली अकरिंग पढ़ रहे हैं और नेचुरली अकरिंग जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो सभी कौन सी फॉर्म में होते हैं, डी फॉर्म में होते हैं। तो ये एच लगा दिया और ये ओ एच लगा दिया। यहीं से एक और भी बनता है सी एच ओ, इसका एक और भी ये ग्लिसरल्डिहाइड है, ग्लिसरॉल से क्या बना? ये बना ग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है। तो जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स जो बनेंगे, निर्माण करेंगे, वो हम इनसे करेंगे। एक इनसे कार्बोहाइड्रेट बनते हैं और एक इससे। ये कार्बोहाइड्रेट के पेरेंट्स हैं, जनक हैं। जितने भी कार्बोहाइड्रेट होंगे, एक ये एल्डोज बनाएंगे, ये क्या बनाएंगे, कौन से कार्बोहाइड्रेट बनाएंगे, ये एल्डोज शुगर बनाएंगे, और ये कौन सी शुगर बनाएंगे, कीटोज शुगर बनाएंगे। तो जो कार्बोहाइड्रेट्स का निर्माण होगा वो इन्हीं से होगा। कीटोज शुगर हम इतने ज़्यादा पढ़ते नहीं, एल्डोज शुगर में बहुत सारी आती हैं, तो हम एल्डोज शुगर को लिखने का तरीका देखेंगे कि कैसे एल्डोज शुगर लिखी जाती हैं। तो उसमें हमारा पेरेंट कौन रहेगा, ये रहेगा ग्लिसरल्डिहाइड। तो यहाँ से बनाएंगे हम, तो इसे नोट कर लीजिए पहले, ये तो आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन देने के लिए था कि ग्लिसरल्डिहाइड जो है वो ग्लिसरॉल से बनता है। पेरेंट यूनिट क्या है यहाँ पर, ग्लिसरॉल है। अब हम जितने भी कार्बोहाइड्रेट बनाएंगे वो इससे बनाएंगे, ग्लिसरल्डिहाइड से। तो बना के दिखाते हैं, ठीक है, ले लेते हैं। ये ले लिया हमने, क्या लेना है, ग्लिसरॉल, ग्लिसरल्डिहाइड से बनाना है। डी ग्लिसरल्डिहाइड लिया है हमने, क्या दिया है हमने, डी ग्लिसरल्डिहाइड लिया है, ठीक है। इसी से हम बनाएंगे। क्या करना है, ये कितने हैं, इसमें कितने कार्बन हैं, तीन कार्बन है। तो ये क्या है, ट्रायोज है, एल्डोट्रायोज। कौन सी शुगर है ये, एल्डोट्रायोज ग्लिसरल्डिहाइड। अब मैं इसमें एक कार्बन और बढ़ा दूंगी तो क्या होगा, ये जो पेरेंट यूनिट है ये तो ऐसी की ऐसी रहेगी, यानी कि एक यूनिट बढ़ा दूं मैं, ये इस, इस यूनिट में कोई छेड़छाड़ नहीं करना, एक तो ऐसे ही बनाना है बिल्कुल। ये क्या है, C H two O H, ये यूनिट तो ऐसी ही रहेगी क्योंकि पेरेंट यूनिट है, ठीक है। अब इसमें एक कार्बन बढ़ाना है, बढ़ा दिया एक कार्बन। इस यूनिट को ऐसे के ऐसे लिखा, ये डी है तो ये भी कौन सी फॉर्म होगी, डी होगी। अब लिखा हमने, ठीक है। तो अब अगर हम देखें हम कौन सी साइड खड़े हैं, जिस साइड खड़े हैं, अगर हम इस साइड मौजूद हैं तो इस साइड के हाथ पर क्या बनाएंगे, एच इधर लगाएंगे। हम इधर की बात कर रहे हैं, दो तीर बनाए, एक इधर है और एक उधर है, ठीक है। तो जब हम इधर की बात कर रहे हैं, जब हम इधर चल के आ रहे हैं, ये सेंटर मान लिया, सेंटर से हम किधर की तरफ आ रहे हैं, लेफ्ट की तरफ आ रहे हैं, तो हाइड्रोजन को कहाँ बढ़ाएंगे, लेफ्ट की तरफ, और ओ एच को इधर बना देंगे। तो ये जो फॉर्म होती है यही कहलाती है इरिथ्रो। क्या बन गया, इरिथ्रो। ऐसे इधर बनेगा, दो बनाए हैं तो सेम ये यूनिट तो ऐसी रहेगी, सी एच ओ तो रहेगा ही, इसमें एक कार्बन बढ़ा देंगे, ये तो हम ऐसे कैसे ही लिखेंगे, ओ एच एच और C H two O H, इसमें क्या करेंगे, एक कार्बन बढ़ाएंगे। जब हम इधर की बात कर रहे थे तो हाइड्रोजन को लेफ्ट साइड बढ़ाया था, अब हम इधर की बात कर रहे हैं तो हाइड्रोजन को क्या बढ़ाएंगे, राइट साइड में लिखेंगे हाइड्रोजन और इधर लिखेंगे ओ एच। केवल हाइड्रोजन की पोजीशन को देखना है। जब हम इधर की बात कर रहे थे तो हाइड्रोजन को इधर जोड़ा था, ठीक है, और जब हम दूसरे लेफ्ट साइड की, राइट साइड की बात करेंगे, इधर की बात करेंगे तो इसको कहाँ जोड़ेंगे, राइट साइड पे। ये जो फॉर्म है यही तो कहलाती है थ्री ओ।
ये इरिथ्रो, ये थ्रियो। याद करने का तरीका क्या है? जी ई टी गेट। गेट का मतलब, जी का मतलब ग्लिसरल्डिहाइड। ग्लिसरल्डिहाइड से क्या बना? एक बना इरिथ्रो और एक बना थ्रियो, गेट। ठीक है, अब इसमें इसके दो पार्ट करेंगे हम, इसके भी क्या करेंगे, दो पार्ट करेंगे। ऐसे ये शुगर बनी, इसके भी दो पार्ट करेंगे। ठीक है, दो पार्ट किया। अब ये सेंटर है तो सेंटर से इधर जाएंगे। अभी तो कितने कार्बन थे, चार कार्बन थे। अब ये तो टेट्रोज थे, एल्डो वो ट्रायोज थे, ये एल्डो टेट्रोज हैं, चार कार्बन। अब क्या बनाएंगे, एल्डो पेंटोज, पांच कार्बन। तो क्या होगा, ये यूनिट पहले वो वाली पेरेंट यूनिट थी, अब ये बना, तो ये यूनिट तो ऐसी की ऐसी रहेगी। तो लिख दो इस यूनिट को, जैसा ये बना हुआ बना दो वैसे ही, C H two O H O H O H H H, ऐसे इधर बना दो, C H O O H H O H H और यहाँ पर C H two O H. ठीक है, अब हमें क्या करना है, एक कार्बन बढ़ाना है, बढ़ा दिया, एक कार्बन यहाँ बढ़ाना है, बढ़ा दिया। ये सेंटर है, सेंटर से इधर आएंगे तो हाइड्रोजन कहाँ बढ़ेगा, इधर। सेंटर से इधर आए हैं तो हाइड्रोजन कहाँ पर बढ़ेगा, सेंटर से इधर आए हैं तो हाइड्रोजन बढ़ेगा इधर, तो ओ एच अपने आप इधर आ जाएगा। अब सेंटर से इधर जा रहे हैं तो हाइड्रोजन कहाँ बढ़ेगा, इधर, और ओ एच कहाँ चला जाएगा, इधर आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ये भी दो पार्ट में डिवाइड होगा। एक तो पेरेंट यूनिट ये तो रहेगा ही, ये तो जैसा है वैसे ही रहेगा, बना दिया पेरेंट यूनिट है तो पेरेंट यूनिट तो ऐसी की ऐसी आएगी, बना दें इसे तो ये तो जैसा है वैसे ही आएगा। अब क्या करना है, एक कार्बन हमें बढ़ाना है, एक कार्बन हमें बढ़ाना है, इस पर देखना है कि कैसे जुड़ेंगे। तो क्या होगा, ये सेंटर है, सेंटर से इधर आएंगे तो हाइड्रोजन कहाँ जुड़ेगा, इधर। इधर आएंगे तो हाइड्रोजन इधर ही जुड़ेगा, जिधर हमारा हाथ जाएगा, जिधर की तरफ हम आ रहे हैं उधर हाइड्रोजन, तो इधर ओ एच जुड़ जाएगा। ऐसे ही सेंटर से इधर जा रहे हैं हम, इधर जा रहे हैं तो हाइड्रोजन भी कहाँ आएगा, इधर राइट साइड पे, और ओ एच कहाँ जाएगा, लेफ्ट साइड पे। दिख रहा है आपको? अब तो दिख रहा होगा सभी को सारा बोर्ड। ठीक है, अब क्या होगा, अब ये भी दो पार्ट में टूटेगा, इसके भी दो पार्ट आएंगे। ठीक है, ऐसे ये भी दो पार्ट में आएगा और इसके भी दो पार्ट आएंगे। तो ये जो है, ये जो चार बने, इनको हम याद कर सकते हैं आर ए एक्स एल, राक्सल।
राक्सल, रास्कल, क्या? Rascal, R A X L, rascal. R, R का मतलब है ये वाली जो शुगर है ये है राइबोज, ये वाली जो शुगर है इसका नाम क्या है? राइबोज। जो हमारे आरएनए और डीएनए होते हैं उसमें यही शुगर जाती है, बस डीएनए में क्या होता है OH ग्रुप हटके वहाँ पर हाइड्रोजन आ जाता है, वो हम पढ़ेंगे आगे जब हम चैप्टर में जाएंगे। तो ये वाली शुगर क्या है? राइबोज। ये क्या है? ए, ए का मतलब अरेबिनोज। ये राइबोज थी, ये क्या है? अरेबिनोज शुगर है। इसी से हमारे एरोबिनोज से ही बनेंगे हमारे सारे ग्लूकोज और, अ, क्या कहते हैं, ग्लूकोज और मैनोज जो होंगे वो इसी शुगर से बनते हैं, अरेबिनोज से। अब क्या है? एक्स और एल, एक्स से ये क्या है? ये जाइलोज, इसका नाम क्या है? जाइलोज। और ये है लैक्टोज, ये क्या है? लैक्टोज। तो ये राइबोज, अरेबिनोज, जाइलोज और लैक्टोज, लेक्सोज, ठीक है। तो अब यहाँ से दो पार्ट बनेंगे, बिल्कुल सेम जैसे अब तक हम करते आए थे बिल्कुल वैसे ही करते जाएंगे। आगे भी क्या करेंगे हम, बिल्कुल वैसे ही करेंगे। दो पार्ट किए, ये पेरेंट यूनिट है, ये तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा, इसे तो बना दें। ये जो पार्ट है ये तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा, तीन कार्बन और एक चार carbon, C H two O H, क्या था? O H, O H, O H, इधर एच, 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 एक कार्बन हमको बढ़ाना है। अब इस पर देखेंगे हम, ऐसे ये, ये वाली पूरी इसी से दो पार्ट बन रहे हैं, तो ये वाला पार्ट तो पूरा ही रहेगा, C H O, O H, O H और ये ओ एच और यहाँ पर C H two O H, H, H और एच, एक कार्बन बढ़ा दिया हमने यहाँ पर, एक कार्बन बढ़ा दिया, ठीक है। ये इससे दो पार्ट बन रहे हैं, तो ये पेरेंट तो ऐसा ही रहेगा, तो बना दो सी एच ओ एच, ये ओ एच, ओ एच और ये है हमारा C H two O H, H, H और यहाँ पर ओ एच, एक कार्बन बढ़ेगा यहाँ पर भी। ये पेंटोज शुगर थी पाँच कार्बन वाली और ये छः कार्बन वाली है, ये कौन सी होंगी? हेक्सोज शुगर, ठीक है। ऐसे ये बना लो सी एच ओ, ये तो मौजूद रहेगा ही जो बना हुआ है parent molecule, C H two O H, C H two O H, O H, O H, H, O H, H और एच, एक कार्बन यहाँ बढ़ा दिया, ठीक है। अब हम देखेंगे ये सेंटर मान लिया, क्या है इन दोनों का ये सेंटर है, तो सेंटर से इधर आएंगे तो हाइड्रोजन बढ़ेगा इधर और ओ एच बढ़ेगा इधर, सेंटर से इधर आएंगे तो हाइड्रोजन इधर की साइड, ओ एच इधर की साइड। अब सेंटर से इधर गए हैं तो हाइड्रोजन इधर बढ़ेगा और ओ एच कहाँ आएगा, इधर बढ़ेगा, तो एक तो ये बन गया। अब यहाँ देखें ये सेंटर है, सेंटर से इधर आए हैं, किधर आए हैं, सेंटर से इधर आए हैं तो हाइड्रोजन तो इधर आएगा, सेंटर से इधर आए हैं तो हाइड्रोजन भी इधर की साइड आएगा, तो लगा दिया।
तो यहाँ पर आ जाएगा ओ OH। अब सेंटर से इधर गए हैं, इधर गए हैं तो हाइड्रोजन भी क्या आएगा, इधर आएगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा, ओ OH। ठीक है, यही तो है हमारा ग्लूकोज, यही तो फॉर्मूला है ग्लूकोज का। ये ग्लूकोज है, ये मैनोज है, ऐसे यहाँ से बनेगी, बना सकते हैं आप अब तो। ये तो रहेगा ही, पेरेंट है, C H two O H, O H, H और O H, H O H H, एक कार्बन बढ़ेगा। ये पेरेंट है तो ये तो रहेगा ही, O H H H O H H O H और ये बन गया C H two O H, carbon बढ़ गया एक। यहाँ पर C H O H O H O H H H और ये ओ एच और यहाँ पर C H two O H. ठीक है, एक कार्बन बढ़ेगा यहाँ पर, ये इसी से बने हुए दो पार्ट हैं तो ये पेरेंट तो रहेगा ही, C H O H H O H C H two O H H O H O H. यहाँ पर भी क्या होगा, एक कार्बन बढ़ेगा। अब देखते हैं, ये इसका सेंटर मान लें तो सेंटर से इधर आ रहे हैं, जिधर मेरा हाथ आ रहा है इधर आ रहे हैं, तो हाइड्रोजन भी इधर बढ़ेगा और ओ एच इस साइड आ जाएगा। अब सेंटर से इधर जा रहे हैं तो हाइड्रोजन इस साइड बढ़ेगा और ओ एच इस साइड आ जाएगा। ऐसे यहाँ पर देखें, ये इसका सेंटर है, सेंटर से इधर आ रहे हैं तो हाइड्रोजन इधर बढ़ेगा और ओ एच इधर आ जाएगा। सेंटर से इधर जा रहे हैं तो हाइड्रोजन राइट साइड और ओ एच लेफ्ट साइड। ठीक है, तो बस हाइड्रोजन की पोजीशन को देखना है। और ये हमारे जितने भी आ, क्या कहते हैं Carbohydrates होते हैं, जितनी भी हमारी एल्डोज शुगर हैं, वो सारी की सारी यहाँ मौजूद हैं, इससे हम बना सकते हैं सारी की सारी। तो हमने सबसे पहले क्या याद करना है हमें, गेट। गेट मतलब सिर्फ इतना याद रखना है, ग्लिसरल्डिहाइड। सिर्फ किसके फॉर्मूले को याद रखना है, ग्लिसरल्डिहाइड के फॉर्मूला को याद रखना है, बाकी तो आप बनाते जाएंगे, एक एक कार्बन जोड़ते जाना है। ग्लिसरल्डिहाइड सबसे सिंपल शुगर, उसमें क्या करना है, एक एक कार्बन जोड़ते जाना है और उस पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जोड़ना है। तो आपको देखना है सेंटर से जिधर की साइड जा रहे हैं, अगर हम लेफ्ट साइड जा रहे हैं तो हाइड्रोजन लेफ्ट साइड जुड़ेगा, और अगर हम सेंटर से राइट साइड जा रहे हैं तो हाइड्रोजन भी राइट साइड जुड़ेगा। बस इतना करना है आपको। फिर आएगा गेट, ग्लिसरल्डिहाइड से बना इरिथ्रो और थ्रियो। फिर आया क्या, रास्कल। रास्कल मतलब इरिथ्रो से दो बने, एक तो बना राइबोज, एक बना अरेबिनोज। ठीक है, ऐसी थ्रियो से भी दो बनी, जाइलोज और लेक्सोज। ठीक है, फिर क्या होगा, ये बनता है एलोज, इसे बोला जाता है एलोज, ये है एल्ट्रोज, ये एलोज, इसका नाम क्या है, एलोज, ये एल्ट्रोज, ये ग्लूकोज, ये मैनोज।
ये क्या है? Allose, altrose, glucose, mannose, iodose, galactose, ये गुलोज है, गुलोज, गैलेक्टोज और ये है टेलोज। तो ये सारी शुगर हैं हमारी, तो ये पूरे के पूरे शुगर बन जाती हैं। हमें कौन सी पढ़नी है? ग्लूकोज, मैनोज और फ्रक्टोज पढ़ने हैं। फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर हम जब पढ़ेंगे तब देखेंगे, हमें इन पर ध्यान देना है। ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज में क्या होता है? पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां। तो जो तीसरे कार्बन है, ये जो तीसरा कार्बन है, इस पर OH की पोजीशन चेंज है, बाकी सारे OH ग्रुप एक साइड हैं, बस इस पर OH की पोजीशन चेंज है। ठीक है, तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। अगर आप भूल जाए, आपको स्ट्रक्चर याद ना आए, तो इस तरीके से आप सारी की सारी शुगर का स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो मैं मिटा दूं इसे, बना लिया होगा आप लोगों ने, बना लिया, बना लीजिए। आप इसको भी याद कर सकते हैं। कैसे? ऑल अल्ट्रुइस्ट लोग ग्लूकोज मनोज को आयोडीन को गुल करके गले से टल्ली कर दिया। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, या अपना कोई याद करने का तरीका हो, इस तरीके से न्यूमोनिक्स बना सकते हैं जो आपको सरल लगे। मुझे तो इसी तरीके से याद है, आपको जो सरल लगे आप बना दीजिए। ठीक है, तो अब हम हमारे ग्लूकोज के बारे में पढ़ेंगे। तो हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं ग्लूकोज के बारे में। किसके बारे में? ग्लूकोज के बारे में पढ़ने वाले हैं। ग्लूकोज क्या है?
ग्लूकोज क्या है? ग्लूकोज यह एक एल्डो हेक्सोज शर्करा है। ठीक है, क्या है? एल्डोहेक्सोज शर्करा है, एक मोनोसैकेराइड है। किसके अंतर्गत पढ़ रहे हैं? मोनोसैकेराइड्स के अंतर्गत पढ़ रहे हैं, तो यह एक मोनोसैकेराइड्स है। और क्या है? एल्डोहेक्सोज शर्करा है। सूत्र देखें इसका क्या होता है? C six H twelve O six. सूत्र क्या है इसका? रासायनिक सूत्र क्या है? C six H twelve O six. सभी जानते हैं ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र C six H twelve O six. क्या है? C six H twelve O six. और अगर हम देखें इसकी स्ट्रक्चर देखें, स्ट्रक्चर जस्ट अभी अभी हमने देखी है, पीछे वाले लेक्-, इससे पीछे वाले पार्ट में हमने देखी थी कैसी थी स्ट्रक्चर। ठीक है, अभी देखेंगे हम इसकी स्ट्रक्चर पे तो हम चर्चा करेंगे पूरी की पूरी कि कैसे इसकी स्ट्रक्चर होती है, साइक्लिक स्ट्रक्चर होती है, ओपन स्ट्रक्चर होती है या चेन स्ट्रक्चर होती है, उसके बारे में तो हम पूरी की पूरी चर्चा करेंगे। इसको और भी नाम से जाना जाता है, इसको क्या कहते हैं? इसको, इसे ब्लड शुगर या इसे क्या कहते हैं? इसे ब्लड शुगर या ग्रेप शुगर के नाम से भी जानते हैं। ब्लड शुगर, ग्रेप शुगर और एक और नाम है जिसे बोलते हैं हम डेक्सट्रोज के नाम से भी जानते हैं। ग्लूकोज को इन नाम से भी बुलाया जाता है। कॉमनली हम जो नेम यूज़ करते हैं वो है ग्लूकोज। इसके अलावा इसे ब्लड शुगर, ग्रेप शुगर या डेक्सट्रोज भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? ब्लड शुगर, ग्रेप शुगर या डेक्सट्रोज भी कहते हैं। ठीक है, फंक्शनल ग्रुप देखें, इसमें क्रियात्मक समूह देखें तो मैंने बोला ऊपर ही ये क्या है? एल्डोहेक्सोज शुगर है, यानी कि यहाँ पर जो क्रियात्मक समूह होगा वो कौन सा होगा? इसके अंदर जो क्रियात्मक समूह रहेगा वो कौन सा होगा? एल्डिहाइडिक सी एच ओ ग्रुप रहेगा। क्या रहेगा? एल्डिहाइडिक ग्रुप रहेगा। फंक्शनल ग्रुप क्या है? एल्डोज शुगर है, वहां पर लिखी हुई है क्या है? एल्डोज हेक्सोज शुगर है। छह कार्बन, हेक्सोज का मतलब छह कार्बन, एल्डोज का मतलब एल्डिहाइडिक समूह, तो क्रियात्मक समूह क्या है इसके अंदर? एल्डिहाइड, और कार्बन कितने होंगे? छह कार्बन। तो अगर मैं ग्लूकोज की संरचना लिखूं ओपन चेन स्ट्रक्चर, तो ग्लूकोज की स्ट्रक्चर कैसी होती है? ओपन चेन। तो अगर मैं ग्लूकोज की खुली श्रृंखला संरचना देखें कैसी होती है। जस्ट अभी अभी हमने बनाई थी। एल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप है, हेक्सोज लिखा हुआ है तो छः कार्बन होंगे, C S two H, O H, O H, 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 अभी अभी हमने देखा था, ओ एच इधर, एच और ओ एच और एच। ये क्या है हमारा? ये है ग्लूकोज। ग्लूकोज का ओपन चेन स्ट्रक्चर है। क्या है ये? ग्लूकोज का ओपन चेन स्ट्रक्चर, यानी ग्लूकोज की संरचना ऐसी होती है। चलो भाई मान लिया ग्लूकोज की संरचना ऐसी होती है, तो फिर अगर ग्लूकोज की संरचना ऐसी है तो आप लोगों ने देखा होगा कि देखा होगा सुना होगा कि जो ग्लूकोज होता है दो फॉर्म में पाया जाता है, एक अल्फा और एक बीटा फॉर्म में। तो अगर केवल इसकी स्ट्रक्चर ऐसी है तो फिर ये अल्फा बीटा फॉर्म कहाँ से आई? वो तो नहीं बन रही, क्योंकि इसको ऐसे ही लिख सकते हैं और कोई स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है। अगर मैं ओ एच को इधर लगा दूँ, एच को इधर कर दूँ, तो फिर ये तो चेंज हो जाएगा, दूसरा कुछ और ही बन जाएगा, फिर ये ग्लूकोज थोड़ी ना रहेगा, फिर तो ये कुछ और ही बन जाएगा, कोई दूसरी कार्बोहाइड्रेट बन जाएगा। अब वो आप पिछले उसमें देखिएगा कि कौन सी कार्बोहाइड्रेट बनेगा, ठीक है। अगर ओ एच को इधर कर दूँ, एच को इधर ले आऊँ तो एलोज बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा? एलोज बन जाएगा, ग्लूकोज नहीं रहेगा। तो इसका तो पूरा का पूरा केमिकल प्रॉपर्टी सब कुछ ही चेंज हो जाएगा, केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टी, क्योंकि पूरा मॉलिक्यूल ही चेंज हो गया, ग्लूकोज से एलोज बन गया है, ठीक है। तो क्या होगा, तो यहाँ पर तो मुझे अल्फा और बीटा फॉर्म नहीं दिख रही है। तो एक तो ग्लूकोज की ये स्ट्रक्चर होती है खुली श्रृंखला, हालांकि बहुत से रिएक्शन हैं जो ग्लूकोज की इसी ओपन स्ट्रक्चर से होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। पहले हम स्ट्रक्चर पे बात कर लें कैसी स्ट्रक्चर होती है, फिर हम देखेंगे कि ओपन स्ट्रक्चर से कौन-कौन सी रिएक्शंस होती हैं और इसकी जो बंद श्रृंखला होगी उससे कौन-कौन सी रिएक्शन होंगी। तो क्या हुआ, हमने देखा कि मान लिया हमने ग्लूकोज की संरचना, बहुत सारे केमिकल रिएक्शन कराए, बहुत सारे केमिकल रिएक्शन हो गए, इसने बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस के साथ अभिक्रिया कर ली, लेकिन देखा गया कि कुछ अभिक्रियाएं थीं जिनको इस फॉर्म से प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, यानी कि जो प्रदर्शित करती हैं उन अभिक्रियाओं का होना ये दर्शाता है कि ये जो ग्रुप है, मतलब ये जो स्ट्रक्चर है ग्लूकोज का, ये सही नहीं है, यानी कि एक्चुअल में ग्लूकोज ऐसा नहीं होता। तो वो कौन-कौन सी अभिक्रियाएं थी जो ग्लूकोज की, अगर ग्लूकोज की स्ट्रक्चर ऐसी मानी जाए कि अगर ओपन चेन स्ट्रक्चर है तो क्या होगा, अगर स्ट्रक्चर ओपन चेन है और यहाँ पर एल्डिहाइडिक ग्रुप है तो इसको रिएक्शन करनी चाहिए थी, सोडियम बाइसल्फाइड के साथ रिएक्शन करनी चाहिए थी, लेकिन जब हम इसकी रिएक्शन सोडियम बाइसल्फाइड या टू फोर डाई नाइट्रो फिनाइल हाइड्राजीन के साथ कराते हैं, जब हमने ग्लूकोज की रिएक्शन एन सोडियम बाइसल्फाइट और di two four di nitrophenyl hydrazine के साथ कराई तो देखा कि कोई रिएक्शन नहीं मिला, नो रिएक्शन, कोई अभिक्रिया नहीं हुई, कोई अभिक्रिया नहीं हुई, नो रिएक्शन मिला। ठीक है, अगर अगर ग्लूकोज में एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये जो एल्डिहाइडिक ग्रुप हमें दिख रहा है क्लियरली एल्डिहाइडिक ग्रुप है, तो फिर इसको क्या होना चाहिए? जब मैं इसे सिर्फ बेस के साथ गर्म करूंगी तो पिंक कलर आना चाहिए, पिंक कलर आना चाहिए। लेकिन जब ग्लूकोज को सिर्फ बेस के साथ मैं अभिक्रिया कराती हूँ तो वो पिंक कलर नहीं आता। यानी कि जब ग्लूकोज की रिएक्शन सिर्फ बेस के साथ कराती हूँ तो पिंक कलर जो आना चाहिए था वो नहीं आता। ठीक है, पिंक कलर नहीं आता। ये तो वो रिएक्शन है जो ग्लूकोज नहीं देता। हालांकि बहुत सी रिएक्शन है जिनको ग्लूकोज देता है। जब मैं ग्लूकोज की रिएक्शन अल्कोहल और अम्ल की उपस्थिति में कराऊं, यानी तीसरा मैं देखूं ग्लूकोज है और यहाँ पर हमने ले लिया अल्कोहल, मीथेनॉल और HCl की उपस्थिति में कराऊं तो हमें दो प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं, अल्फा और बीटा ग्लूकोसाइड मिलते हैं, अल्फा और बीटा ग्लूकोसाइड मिलते हैं। अब भाई ये क्या माजरा है, ये तो एक ही स्ट्रक्चर है, अगर मैंने OH की पोजीशन चेंज की तो ये तो पूरा का पूरा मॉलिक्यूल ही चेंज हो जाएगा। तो फिर इसकी दो फॉर्म कहाँ से आ रही हैं, अल्फा और बीटा? यहाँ तो हमें कोई अल्फा और बीटा फॉर्म का कोई सिग्नल नज़र ही नहीं आ रहा, ये तो केवल एक ही फॉर्म है। यानी कि ग्लूकोज की ये फॉर्म सही नहीं है, ग्लूकोज की कोई और फॉर्म भी है, ग्लूकोज किसी और फॉर्म में रहता है जहाँ पर उसमें दो फॉर्म, जहाँ पर दो फॉर्म पॉसिबल होती हैं, एक अल्फा और बीटा, जो कि हम आगे देखेंगे। ठीक है, तीसरा अगर हम देख, तीसरे चौथा अगर हम देखें तो जब ग्लूकोज की रिएक्शन टॉलेंस या टॉलेंस रिएजेंट या फेलिंग सॉल्यूशन के साथ कराते हैं तो हमको क्या मिलता है, तो हमको मिलता है ग्लूकोनिक एसिड। ग्लूकोनिक एसिड मिलता है, यानी कि ग्लूकोज क्या है, एक रिड्यूसिंग शुगर है। मैंने जब क्या कहते हैं आप लोगों को वर्गीकरण कराया था वहाँ पर लिखाया था, एक तो होती है रिड्यूसिंग अपचायक शुगर और एक होती है नॉन रिड्यूसिंग अनपचायक। यानी कि कुछ ऐसी शुगर होती हैं जो क्या करती हैं, टॉलेंस और फेलिंग सॉल्यूशन का अपचयन कर देती हैं और खुद ऑक्सीकृत हो जाती हैं, और ऑक्सीकृत होकर क्या बनाती हैं, ग्लूकोनिक एसिड बनाती हैं। और जबकि कुछ होती हैं जो ऑक्सीकृत नहीं कर पाती, उन्हें अनपचायक शुगर कहते हैं। तो ग्लूकोज एक कैसी शुगर है, ग्लूकोज एक रिड्यूसिंग शुगर है। रिड्यूसिंग शुगर मतलब हिंदी में लिख दूं, अपचायक शर्करा है। ठीक है, पांचवा और मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस पे तो हम एक अलग से पूरा एक लेक्चर जाएगा जो कि हम पढ़ेंगे डिटेल में। ग्लूकोज क्या करता है, ग्लूकोज म्यूटारोटेशन, इंग्लिश में बोलते हैं म्यूटारोटेशन, हिंदी में बोलते हैं परिवर्ती चक्रण प्रदर्शित करता है। अब ये क्या बोला है भाई, अगर ग्लूकोज की ओपन चेन स्ट्रक्चर है तो फिर म्यूटारोटेशन कैसे पॉसिबल है? म्यूटारोटेशन कभी ओपन चेन स्ट्रक्चर में होती है क्या? नहीं होती ना। तो होता क्या है, अभी हम शॉर्ट में देख लेते हैं, फिर हम डिटेल में पढ़ेंगे क्या होती है म्यूटारोटेशन। एक अल्फा ग्लूकोज होता है, एक फॉर्म होती है अल्फा ग्लूकोज, हम देखेंगे कौन सी फॉर्म होती है अल्फा ग्लूकोज। तो ये इसका रोटेशनल एंगल होता है, हमें कैसे पता चलेगा कि अल्फा फॉर्म है या बीटा फॉर्म है? तो इनके रोटेशनल एंगल से पता चलता है। पीपीएल लाइट बोला था ना, जो फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा आप लोगों ने, जो ऑप्टिकली एक्टिव पदार्थ होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, कार्बनिक यौगिक, वो क्या करते हैं, पीपीएल प्लेन पोलराइज लाइट को या तो क्लॉकवाइज घुमा देते हैं या एंटी क्लॉकवाइज घुमा देते हैं। तो अगर अल्फा ग्लूकोज होगा तो वो पीपीएल को 112 डिग्री के एंगल से घुमाएगा। तो अगर पीपीएल लाइट 112 डिग्री के एंगल से घूमी है तो हमें पता चल जाएगा कि वो अल्फा फॉर्म है। फिर ये खुल जाती है जब मैं इसको अल्फा ग्लूकोज का जलीय विलयन लेती हूँ, यानी जो हम ग्लूकोज जैसे तो मार्केट से लेकर आए, तुरंत आपने उसको जल में घोला तो अल्फा फॉर्म होगी, थोड़ी देर उसको रखेंगे तो वो चेंज हो जाती है ग्लूकोज में, ग्लूकोज की ओपन चेन में, इसमें चेंज हो जाती है। इसकी एक स्पेसिफिक रोटेशन है, कैसे पता चलेगा कि इसमें चेंज हुई है? क्योंकि इसकी एक अपनी एक स्पेसिफिक रोटेशन है जो कि है 52 डिग्री, यानी कि ये पीपीएल लाइट को क्या करती है, 52 डिग्री के एंगल से घुमा देती है, पीपीएल लाइट को 52 डिग्री के एंगल से घुमा देती है। तो हमें पता चल जाएगा कि अब ये जो संरचना थी ये खुलकर ओपन चेन में चली गई, यानी इस वाली इस वाली संरचना, ये जो संरचना होती है इसकी रोटेशनल एंगल कितना है, 52 डिग्री, यानी कि ये जो संरचना होगी ओपन चेन, ये पीपीएल प्लेन पोलराइज लाइट को कितने डिग्री के एंगल से घुमाएगी, 52 डिग्री के। फिर ये किसमें चेंज हो जाएगी, ये चेंज हो जाएगी बीटा ग्लूकोज, इसका रोटेशनल एंगल और भी कम होता है। तो इस तरह से हमें पता चल जाएगा कि ग्लूकोज एक फॉर्म में उपस्थित नहीं है, इसकी कई सारी फॉर्म है, इसलिए इसमें म्यूटारोटेशन पाई जाती है। तो अब देखेंगे तो अगर ग्लूकोज की ये संरचना नहीं है तो फिर ग्लूकोज की ये संरचना नहीं है।
तो हम देखेंगे ग्लूकोज की आखिर संरचना होती कैसी है, जिसे हम बोलते हैं ग्लूकोज की चक्रीय या उसे हेमी स्ट्रक्चर, हेमी एसिटल संरचना भी बोलते हैं। तो अब हम देखेंगे ग्लूकोज की, जिसे बोलते हैं हम ग्लूकोज की चक्रीय या इसे हेमी हेमी एसिटल संरचना। ये कौन सी संरचना है भाई ग्लूकोज की? अभी तो हमने ओपन चेन स्ट्रक्चर पढ़ी थी, अब ये बोल रहे हैं हम हेमी एसिटल संरचना होती है ग्लूकोज की। तो हेमी एसिटल क्या होता है? आप लोगों ने पढ़ा होगा रिएक्शन में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिएक्शन में हेमी एसिटल का फॉर्मेशन पढ़ा होगा, पढ़ा है या नहीं? प्रोटेक्शन होता है, कीटोन ग्रुप का प्रोटेक्शन होता है अल्कोहल की प्रेजेंस में। देख लेते हैं हेमी एसिटल क्या होता है। जब हमारे पास कोई एल्डिहाइड या कीटोन मौजूद है, क्या मौजूद है? एल्डिहाइड या कीटोन, कीटोन में भी होती है और एल्डिहाइड में भी होती है, यानी कार्बोनिल कंपाउंड। तो जब हमारे पास कोई एल्डिहाइडिक या कीटोनिक समूह उपस्थित है और जब हम इसकी रिएक्शन एल्कोहल से कराते हैं, किससे कराते हैं? एल्कोहल से कराते हैं किसी अम्ल की उपस्थिति में, अम्ल की उपस्थिति में भी हो सकती है और क्षार की उपस्थिति में भी हो सकती हैं। हेमी एसिटल जो है वो अम्ल और क्षार दोनों की उपस्थिति में बन सकता है, लेकिन जो एसिटल बनता है वो केवल अम्ल की उपस्थिति में बनता है। आगे जब रिएक्शंस होंगे, आप आगे कभी चैप्टर में पढ़ेंगे तो आपको डिटेल में बताएंगे कि हेमी एसिटल बनता है तो केवल अम्लीय कंडीशन ही क्यों चाहिए होती है और हेमी एसिटल जो है वो अम्लीय और क्षारीय दोनों कंडीशन में बन सकता है, यानी कि अम्ल भी ले सकते हैं या फिर अम्ल की जगह पर क्षार भी ले सकते हैं। तो हम अम्लीय कंडीशन में देखते हैं कि अल्कोहल जब मौजूद हो एसिडिक कंडीशन में तो क्या होगा, जब एसिड मौजूद है तो ये एसिड क्या करेगा, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है तो ये क्या कर लेगा, H plus ले लेगा। तो क्या बनेगा, ये बनेगा आर ओ एच प्लस और यहाँ पर H है। फिर हमारे पास क्या है, अल्कोहल है, इसके पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ये क्या करेगा, ये बॉन्ड ऊपर जाएगा और अल्कोहल यहाँ पर अटैक कर देगा। तो क्या बनेगा, आगे क्या होगा, आगे देखते हैं, ये बनेगा आर ओ एच और ये बन जाएगा, यहाँ पर एच लिख दूं तो ये क्या बन जाएगा, ओ आर, और यहाँ पर एच जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है या नहीं, एच जुड़ा हुआ है, यहाँ से माइनस एच प्लस हो जाएगा तो ये बन जाएगा R C O H O R और एच। ये जो होता है इसी को बोलते हैं हम हेमी एसिटल। इसे क्या बोलते हैं? हेमी एसिटल। अगर हमने एल्डिहाइड लिया है तो इसे हेमी एसिटल बोलते हैं, अगर कीटोन के साथ ये रिएक्शन कराइए तो हेमी कीटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हेमी एसिटल। जब अगर एल्डिहाइड लिया, यहाँ पर हमने एल्डिहाइड लिया इसीलिए इसका नाम क्या है? हेमी एसिटल। और अगर कीटोन लेते हैं तो क्या होता है इसका नाम? हेमी कीटल होता। ठीक है, तो इस तरह की रिएक्शंस होती हैं। तो अब इसे क्या है, अगर बेस होता, बेस की प्रेजेंस में भी हेमी एसिटल बनता है, तब क्या होता है, बेस क्या करता है, इस प्रोटॉन को ले लेता, यहाँ पर क्या बन जाता, ओ माइनस। ओ माइनस क्या करता है, यहाँ अटैक करता और ये ओ एच बन जाता, ठीक है, और यहाँ एच बन जाता, तब भी हेमी एसिटल बनना था। अरे भाई बेसिक कंडीशन लूँ, एच है और क्या है मेरे पास, आर ओ एच है। बेस ले लिया मैंने कोई, बेस का काम क्या है, प्रोटॉन लेना। बेस क्या, बेस क्या होते हैं, प्रोटॉन लविंग। तो ये क्या बन जाता, ओ माइनस बन जाता ना, तो फिर क्या होता, R C O H plus R prime O minus. फिर ये ओ माइनस क्या करता, यहाँ पर अटैक करता और ये बन जाता, तो ये क्या बन जाता, आर ओ माइनस, यहाँ पर क्या आ गया, ओ आर आ गया, या एच है, ठीक है। तो क्या हुआ था, बेस ने यहाँ पर प्रोटॉन लिया था, तो बेस को बी से प्रदर्शित कर दूं, प्रोटॉन अपस्टेक क्या था, तो ये बी एच बन गया था। अब ओ माइनस क्या करेगा, यहाँ से प्रोटॉन ले लेगा और बेस वापस निकल जाएगा, यानी बी माइनस निकल जाएगा बाहर, बेस निकल जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, R C H O R और ओ एच। यही क्या है, हेमी एसिटल। यानी हेमी एसिटल का निर्माण अम्लीय और क्षारीय दोनों ही कंडीशन में होता है। और अम्ल और क्षार क्या करते हैं, अभिक्रिया को उत्प्रेरित करते हैं, क्योंकि एंड में हमें वापस मिल जाते हैं, अम्ल में वापस मिल गया, क्षार में वापस मिल गया, यानी एच प्लस वापस मिल गया, तो ये अम्ल उत्प्रेरित होते हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, ये alcohol R O H, O H समूह, और दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है, ये वाला समूह, क्रियात्मक समूह एल्डिहाइड और हाइड्रोक्सिल, ओ एच ग्रुप यानी अल्कोहल होना चाहिए, ओ एच ग्रुप होना चाहिए, दूसरा क्या होना चाहिए, एल्डिहाइड होना चाहिए। अगर ये दोनों मौजूद हैं तो फिर हेमी एसिटल बन जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं भाई। अब ग्लूकोज की स्ट्रक्चर देखें हम, ग्लूकोज की स्ट्रक्चर देखें तो क्या होती है, इसको मिटा दूं या लिखा रहने दो। ग्लूकोज की चक्रीय हेमी एसिटल संरचना, ओपन चेन स्ट्रक्चर लिखते हैं सबसे पहले हम। ये एच सी एच ओ क्रियात्मक समूह है सी एच ओ। उसके बाद क्या होता है, देखो भाई, हेमी एसिटल बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए था? एल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप चाहिए था, मौजूद है। एल्कोहल यानी OH ग्रुप चाहिए थे, मौजूद है। तो बस क्या है, अम्ल की उपस्थिति में या क्षार की उपस्थिति में, अम्ल भी हो सकता है या क्षार की उपस्थिति में क्या होगा, ये जो ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर हैं, क्या है, लोन पेयर हैं, ये अटैक करेंगे। कहाँ अटैक करेंगे? इस कार्बोनिल समूह पर। हम जानते हैं ये ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा होने की वजह से डेल्टा माइनस और ये डेल्टा प्लस होता है। तो ये जो ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं ये क्या करेंगे, यहाँ से जाकर अटैक करेंगे कार्बन पर और ये बॉन्ड ऐसे चला जाएगा। तो क्या बनेगा, ये बनेगा एच ओ माइनस, या मैं ऐसे दिखाऊं एच ओ माइनस, और यहाँ से कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन ने ही तो अटैक किया है, ये जो ऑक्सीजन है ये अटैक किया, तो इस ऑक्सीजन को हमने बॉन्ड को थोड़ा लंबा करके ऐसे लिख दिया, ये ऑक्सीजन है, ये अटैक किया कार्बन पर, बाकी ऐसे के ऐसे रहेंगे, एच इधर है, सी एच टू एच इधर है, के बाद O H, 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 O H, O H और एच। ठीक है, तो अब क्या होगा, यहाँ पर H plus मौजूद था, ये H plus बाहर जाएगा और इसको कौन ले लेगा, O minus ले लेगा। तो ये क्या बना लेगा, तो यहाँ से H plus निकलेगा, यहाँ जो OH से जो H जुड़ा था उसको कौन ले लेगा, ये O minus ले लेगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा, OH बन जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, अब पता चलेगी आपको दो फॉर्म होती है, एक अल्फा और एक बीटा फॉर्म। कैसे, देखो ये वाली फॉर्म थी, ठीक है, ये जो, ये जो ग्रुप है इनकी पोजीशन तो फिक्स है कि ये कहाँ पर रहेंगे, ये वाला OH इधर ही रहेगा, ये OH इधर ही रहेगा, हाँ सही है, इन सब की पोजीशन तो फिक्स है, ये तो अपनी अपनी जगह पर रहेंगे, लेकिन ये तो सी एच ओ समूह था ना, और यहाँ से एक नया ओ एच ग्रुप बना है, इसकी पोजीशन तो फिक्स नहीं है, तो ये क्या हो सकता है, ये माइग्रेट कर सकता है। जब ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ होगा तो सिंगल बॉन्ड में क्या होती है, रोटेशन, तो रोटेशन करके ए ये यहाँ पर भी हो सकता है, इस साइड भी मौजूद हो सकता है ओ एच ग्रुप, या फिर या फिर हो सकता है ओ एच ग्रुप इस साइड मौजूद हो। तो इसी आधार पर हम दो फॉर्म बनाते हैं, एक अल्फा फॉर्म बनती है और एक बीटा फॉर्म बनती है। इनमें से एक अल्फा फॉर्म होगी और एक बीटा फॉर्म होगी। वो हमें किससे पता चलता है, अल्फा फॉर्म कौन सी और बीटा फॉर्म कौन सी है, वो पता चलता है हावर्थ फॉर्मूला से। किससे? हावर्थ फॉर्मूला से। क्या करते हैं हम, ये जो फॉर्म है इसमें इन्वर्जन करते हैं, इन्वर्जन करते हैं, यानी कि पहला इन्वर्जन करेंगे तो क्या होगा, ये जो सी एच टू ग्रुप इधर चला जाएगा और एच ग्रुप इधर आ जाएगा, इन्वर्जन हो जाएगा, इनकी पोजीशन चेंज हो जाएगी। तो फर्स्ट इन्वर्जन किया तो क्या मिला हमें, फर्स्ट इन्वर्जन किया तो ये मिला, बाकी तो कुछ चेंज नहीं होना, बाकी तो सब अपनी जगह पर था वहीं रहना है, बस इन दोनों की पोजीशन चेंज हो जानी है। पहला इन्वर्जन करना है, फर्स्ट इन्वर्जन, पहली पोजीशन चेंज करनी है, तो उसमें क्या करेंगे, इन दोनों की पोजीशन चेंज कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, जहाँ पर सी एच टू एच था वहाँ पर तो हाइड्रोजन आ गया, और जहाँ पर हाइड्रोजन था वहाँ पर कौन आ गया, C H two O H आ गया। ठीक है, पहला इन्वर्जन तो ये हुआ। इसके बाद इसमें क्या करेंगे, सेकेंड इन्वर्जन करेंगे, सेकेंड इन्वर्जन करेंगे, दोबारा से पोजीशन चेंज करेंगे, तो क्या होगा, ये जो हाइड्रोजन नीचे की तरफ है ये यहाँ पहुँच जाएगा और ये वाला जो बॉन्ड है यहाँ आ जाएगा, सेकंड इन्वर्जन हो जाएगा, यानी क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा O H H O H H H O H O H H. Hydrogen कहाँ आ गया, अंदर आ गया, और ये वाला बॉन्ड कहाँ आ गया, बाहर आ गया। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से बन जाएगा ये, ये इसी कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा। तो ये वाली जो फॉर्म है जिसमें अगर हम देखें तो सी एच टू ओ एच तो इस साइड है, लेफ्ट साइड है, और ओ एच ग्रुप कहाँ है, राइट साइड है। C H two O H group इस साइड है, O H group right side है, यानी दोनों कैसे हैं, अपोजिट साइड में है। तो ये वाली जो फॉर्म होती है इसी को बोला जाता है अल्फा फॉर्म। ये कौन सी फॉर्म है ग्लूकोज की, अल्फा फॉर्म। ये कौन सी फॉर्म है, अल्फा फॉर्म। ऐसे ही सेम काम हम इसके साथ करेंगे, बिल्कुल पहले फर्स्ट इन्वर्जन करेंगे फिर सेकंड इन्वर्जन करेंगे, तो हमको क्या मिलेगा, मैं डायरेक्ट बना देती हूँ, दिख रहा होगा, डायरेक्ट बना देती हूँ। क्या मिलेगा हमको, हमको मिलेगा ओ एच इस साइड है यहाँ पर, तो इस तरीके से मिलेगा, बिल्कुल सेम जैसे यहाँ पर क्या था, पहली इन्वर्जन की, पहली इन्वर्जन में क्या किया, हाइड्रोजन और सी एच टू एच की पोजीशन को चेंज किया। सेकंड इन्वर्जन की तो हाइड्रोजन अंदर की साइड आ गया, रिंग के अंदर की साइड, और ये जो बॉन्ड है ये बाहर की साइड आ गया, तो ये इन्वर्जन हुई। तो क्या हुआ, अब अगर हम इसमें देखें तो C H two O H जिस साइड में, ओ एच ग्रुप भी क्या है उसी साइड में, यानी C H two O H और ओ एच समूह सेम साइड में, तो ये कौन सी फॉर्म होती है, बीटा फॉर्म। तो ये है हमारी अल्फा फॉर्म और ये है हमारी बीटा फॉर्म, ठीक है। ये अल्फा फॉर्म है, ये हमारी बीटा फॉर्म है। अगर ये देखूं तो ये पहले क्या सी थी, ओपन चेन स्ट्रक्चर थी, ये क्या थी, ओपन चेन थी, खुली श्रृंखला। और अब ये क्या बन गई, रिंग बन गई। कितने मेंबर्स, कितने सदस्य की रिंग बन गई, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। कितने सदस्य की रिंग बन गई, छह सदस्यों की रिंग बन गई। किसके सदस्यों की, छह सदस्यों की। और ये जो छह सदस्यों की रिंग बनती है, या तो मैं इसको ऐसे दिखाऊं या फिर इसको रिंग फॉर्म में दिखाऊं। कैसे दिखाऊं मैं रिंग फॉर्म में, कैसे चेंज कर दूं, इसे चेंज कर देती हूँ। ये मिटा, ये पहले आप नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, नोट कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए। चलिए इन्हें मिटा देती हूँ मैं, जो अपनी फॉर्म है उनको छोड़ देती हूँ। ये हमारे पास एक अल्फा फॉर्म है और ये वाली हमारे पास कौन सी है, बीटा फॉर्म है। तो एक तो यहाँ मैं ऐसे लिखूं या फिर मैं इसको ढंग से रिंग बनाकर लिखूं। छह सदस्यीय रिंग बन रही है तो मैं बना देती हूँ छह सदस्यीय रिंग। ये जो छह सदस्यीय रिंग बन गई, इस रिंग को क्या कहा जाता है, ये जो छह सदस्य वलय वाली संरचना है, इस संरचना को कहा जाता है पायरानोज संरचना। क्या कहा जाता है इस संरचना को, पायरानोज संरचना। अच्छा, जैसे छह सदस्य संरचना बनी वैसे पांच सदस्य भी बनती है, मैंने मिटा दिया, नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे क्या होगा। मैंने इस बार जो अटैक कराया था वो इस वाले चौथे कार्बन पर जो हाइड्रोजन मौजूद था उससे कराया था, है ना, सॉरी पांचवें कार्बन पर जो OH ग्रुप मौजूद था उससे कराया था। ये वाला ग्रुप भी तो है, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर जो फाइव पोजीशन पर कार्बन पर जो OH ग्रुप लगा था उससे अटैक कराया था। लेकिन ये भी तो OH ग्रुप है, यहाँ से भी तो अटैक हो सकता है। अगर ये वाला OH ग्रुप अटैक करता तो कितने सदस्य वलय बनती, पांच सदस्य वलय बनती, और उस पांच सदस्य वलय को बोलते हैं पायरानोज। फिर क्या बनती, कुछ इस तरह की वलय बनती, पांच सदस्य वलय, यानी कि इसमें दोनों तरह की वलय बन सकती हैं। एक छह सदस्य वलय, उसको बोलते हैं पायरानोज फॉर्म, और एक पांच सदस्य वलय, इसे बोलते हैं फ्यूरानोज फॉर्म। क्या बोलते हैं, अगर पांच सदस्य वलय बन रही है तो इसे बोलते हैं फ्यूरानोज, छह सदस्य वलय बन रही है तो इसे बोलते हैं पायरानोज। क्या बोलते हैं, पायरानोज, ठीक है। तो ज़्यादातर हम देखते हैं ये फ्यूरानोज जो होती है ये नहीं बनती, ज़्यादातर क्या बनती है, ग्लूकोज के अंदर जो रिंग बनती है छह सदस्यीय रिंग बनती है। बहुत से केसेस में हम देखेंगे फाइव मेंबर रिंग भी बनेगी, वो हम देखेंगे जब हम इसके रिएक्शंस कराएंगे तब देखेंगे। लेकिन ज़्यादा प्रेफर्ड कौन सी है, पायरानोज संरचना। अब देखते हैं यहाँ दो दो ग्रुप लगे होंगे, हर कार्बन से दो दो ग्रुप। तो क्या करते हैं, जो लेफ्ट वाली चीज़ यानी कि जो लेफ्ट साइड पर उपस्थित है, लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर रखते हैं। ये जो लेफ्ट साइड पर उपस्थित है, लेफ्ट वाली चीज़ क्या होगी, ऊपर आएगी, और राइट वाली साइड जो लगे हुए हैं ग्रुप वो कहाँ आएंगे, नीचे। तो अगर मैं देखूं ओ एच ग्रुप कौन से साइड पर है, लेफ्ट पर है। ओ एच ग्रुप कहाँ है, लेफ्ट पर है, तो लेफ्ट वाली चीज़ कहाँ आएगी, ऊपर आएगी। अब ये वाला ओ एच ग्रुप देखो कहाँ है, राइट साइड पे, तो राइट वाली चीज़ कहाँ आएगी, नीचे आएगी। फिर ये लेफ्ट साइड पर आ गया तो लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर आएगी, ठीक है। फिर ये राइट साइड पर आ गया तो राइट साइड ही वाली चीज़ नीचे आएगी। फिर यहाँ पर H और यहाँ पर क्या है, C H two O H. तो ये कौन सी फॉर्म है, अगर मैं इस फॉर्म में देखूं ओ एच और C H two O H same side पर है, ऊपर ऊपर अप अप है, तो ये वाली जो फॉर्म है ये क्या है, बीटा फॉर्म। कौन सी है, बीटा पायरानोज। इसको क्या बोलते हैं, बीटा पायरानोज फॉर्म। ऐसे ही इससे भी बन जाएगी, यहाँ से भी बना लें, छह सदस्य वाले बना लें। लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली चीज़ नीचे। यहाँ पर ओ एच राइट साइड में है तो नीचे आएगा, लेफ्ट पे कौन है, हाइड्रोजन, तो लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर आएगी। फिर वही लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली चीज़ नीचे, लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली चीज़ नीचे, ठीक है। लेफ्ट वाला, लेफ्ट वाला समूह ऊपर, राइट वाला समूह नीचे, लेफ्ट वाला समूह ऊपर, राइट वाला नीचे। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो C H two O H और ओ एच आपस में कैसे हैं, ट्रांस, ये अप है और ये ब्लो है, तो ये वाली जो फॉर्म होती है ये होती है अल्फा पायरानोज फॉर्म। तो इस तरह से ग्लूकोज की दो फॉर्म होती हैं और ग्लूकोज की चक्रीय संरचना होती है। ग्लूकोज जो होता है वो ज़्यादातर चक्रीय संरचना में रहता है और इसकी दो फॉर्म होती हैं, एक अल्फा फॉर्म होती है और एक बीटा फॉर्म होती है, एक अल्फा पायरानोज फॉर्म और एक बीटा पायरानोज फॉर्म। क्योंकि ये छह सदस्य वाला है और हम जानते हैं जैसे साइक्लोहेक्सेन इस फॉर्म में नहीं पाया जाता, किस में रहता है, साइकिल, चेयर फॉर्म में रहता है। वैसे ही हम इसकी चेयर फॉर्म भी बना सकते हैं क्योंकि ये भी छह सदस्य वाला है, तो इसकी चेयर फॉर्म बनाएंगे। <coughs> सॉरी, देखते हैं, चेयर फॉर्म बनाते हैं। एक जगह पर ऑक्सीजन लगा हुआ है, इस जगह को हमने क्या मान लिया, ऑक्सीजन, ठीक है। यहाँ देखें ओ एच क्या है, एबव है, एच बिलो है। यहाँ पर कौन है, ओ एच बिलो है, तो बिलो लगा दिया, एच एबव है। उम्मीद करती हूँ तुम लोगों को साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाना पता होगा कि चेयर फॉर्म कैसे बनती है और इस पर ग्रुप कैसे लगाए जाते हैं। अगर मैं आगे देखूं ओ एच बिलो है तो बिलो, सॉरी कौन सा आ गया, ये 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 वाला। अब यहाँ पर देखें ओ एच क्या है, एबव है तो above H below, O H below है तो एच एबव। यहाँ पर देखें तो एच बिलो है और C H two O H क्या है, C H two O H है एबव। तो ये है इसकी चेयर फॉर्म, ये इसकी क्या है, चेयर फॉर्म। और ये कौन सी फॉर्म है, बीटा फॉर्म, क्योंकि C H two O H ये भी क्या है, ये भी एबव है और ये भी एबव है, तो ये कौन सी बीटा फॉर्म, दोनों सेम साइड पर है, बीटा फॉर्म। ऐसे इसकी भी चेयर फॉर्म बना सकते हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन लगा दिया, फिर क्या होगा देखते हैं, ओ एच नीचे है तो नीचे, एच ऊपर, एच ऊपर, ओ एच नीचे, ओ एच ऊपर, एच नीचे, एच ऊपर, ओ एच नीचे, C H two O H नीचे, सॉरी ऊपर और एच नीचे। तो यहाँ पर देखें ये अप है, ऊपर की साइड है और ये डाउन है, एंटी है, तो ये कौन सी है, अल्फा फॉर्म। चेयर फॉर्म में इसको ऐसे प्रदर्शित किया जाता है। तो ये थी ग्लूकोज की संरचनाएं, अल्फा फॉर्म, बीटा फॉर्म। अगले लेक्चर में हम देखेंगे इसकी फाइव सदस्यीय फॉर्म देखेंगे और देखेंगे कि ये क्या-क्या रिएक्शंस देता है, ग्लूकोज के क्या-क्या रिएक्शंस होते हैं, जब ये ओपन श्रृंखला में होता है तो क्या रिएक्शंस होते हैं और क्लोज चेन में होता है तो क्या रिएक्शन होते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, अभी के लिए thank you.